ये आप देख पा रहे होंगे, ये वो कार्गो शिप है जिसे सोमालिया के पायरेट्स ने hijack करने की कोशिश करी।
वाक़या हुआ है अरेबियन सी के अंदर, एक लाइबेरियन फ्लैग वेसल है, आ, उसका नाम एम वी लीला नॉरफोक है, जो कि hijack हुई है चार जनवरी को। पंद्रह इंडियंस उसके ऊपर थे।
पहले तो इंडियन नेवी ने दूर से वार्निंग दी आसपास की शिप से कि हम बड़ा एक्शन लेंगे, ड्रोन से आएंगे हम लोग, हमारे पास पोसाइडन है, उसके बाद हमारे कमांडोज भी रेडी हैं। और यहाँ पे आप देख पाओगे जो शिप है इसमें इंडियन नेवी के कमांडोज हैं। जल्द से जल्द ये शिप पर पहुंच गए और इस शिप को कंप्लीटली सैनिटाइज कर दिया।
हमेशा मेरी बात याद रखना, जहां पर जहां पर इंडियंस पे बात आएगी ना, और जहां पर इंडिया की इंडिया छोड़ेगा नहीं।
यार गाइस ये एकदम हुए, मुझे खबर कभी तक तो इंडिया लड़ जाएगा। हाँ।
भारत के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह साहब, उन्होंने ये कहा था कि अगर हमें उन दहशतगर्दों को या उन लोगों को जिन्होंने इंडियन शिप्स पे हमला किया है, अगर हमें उन्हें समंदर के सी बेल्ट से भी निकालना पड़ा तो हम निकालेंगे।
सबसे पहले तो मैं नरेंद्र मोदी को भाई सैल्यूट करता हूँ।
एक चीज तो ये दिखानी है वहां पे लोगों को कि एक लीडर के पीछे एक पूरी फौज खड़ी है, राइट?
भारत का डंका अरेबियन सी में पिट रहा है, इंडियन ओशन में पिट रहा है और भारत को न्योता दिया जा रहा है रेड सी में आने के लिए।
पाकिस्तानी अगर पॉलिटिशियंस का बस चले ना, वो अपना एक अलग से मुल्क बना लें, ठीक है, और हमें जो है वो कहीं मरने के लिए वैसे ही छोड़ दें, और किया भी उन्होंने एक तरह के ऐसे ही हुआ है।
ठीक है।
हेलो गाइस, स्वागत है आपका AFFAIR GOSSIPS NEWS में। तो video में आगे बढ़ने से पहले हर बार की तरह फिर से एक बेनती है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और bell icon दबाना मत भूलिएगा।
अब देखना यह है कि इंडिया इसमें क्या कर पाता है। और इंडियन नेवी ने अपने जो शिप्स हैं वो ऑलरेडी इस इलाके में भेजे हुए हैं। डिफेंस मिनिस्टर जो है राजनाथ सिंह साहब, वो कह चुके हैं कि हम जिसे कहते हैं ना कि हम बदला लेंगे, हम उनको ढूंढ निकालेंगे। ये चीज़ें वो सारी की सारी ये कह चुके हुए हैं और ये कह रहे हैं। अब क्वेश्चन ये बनता है जो इस इंसिडेंट के हवाले से कि एक तो जैसे मैंने मैंने शुरू में आपको कहा कि अमेरिकन्स कॉन्टीन्यूसली एक ही चीज़ कह रहे हैं कि जो एक मल्टीनेशनल नेवल कोलिशन है जिसको ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन के नाम से इंडिया ने कहा, इंडिया को इनवाइट किया गया ताकि हम जो यमनी होथीज के जो हैं उसमें आए। देखिए इंडियंस बड़े स्मार्ट हैं, they don't want to be get labelled with the Americans. ये मूव अफगान तालिबान की भी है, मैं आपको बात बताऊं आपको वो कैसे। Afghan Taliban said that we are not going to get any support from the United States for uh, eliminating Al-Qaeda or Daesh. We will do it ourselves. वो कहते हैं क्योंकि अगर हमने ये किया तो there are there could be consequences for that for us. हमारे लिए उसके consequences हो सकते हैं।
इंडियंस को भी इस चीज़ का पता है कि अगर इंडिया और अमेरिका की जो फौजें हैं या if they are together somewhere like French, like British, तो जिस तरह अमेरिकन और ब्रिटिश और फ्रेंच और बाकी पे हमले होते हैं, indian इंस्टॉलेशन पे ग्लोबली हमले हो सकते हैं। सो इंडिया किसी भी ऐसे इनिशिएटिव का मेंबर नहीं है, बिकॉज उनको पता है कि the American do not enjoy good reputation. ये इंडियंस को इस चीज़ का बड़े अच्छे से पता है, ठीक है जी। अ, और इन चीज़ों को वो जानते हैं कि ये इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। वो अमेरिकन क्यों रेपुटेशन नहीं है उनकी, वो कहते हैं भाई ये जो, अ, अ, अगर हमने ये किया, अगर हम अमेरिका के साथ दिया तो हमारे लिए मसले पैदा हो सकते हैं। हमें कहा जाएगा वो जो मिलिटेंट ग्रुप है वो क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल पाकिस्तान को क्यों टारगेट किया जाता है इतना ज़्यादा दाइश की तरफ से, अलकायदा की तरफ से, समटाइम टीटीपी के। वो कहते हैं जी आप अमेरिका के इत्तेहादी हैं, आप तो उनके इत्तेहादी हैं, लिहाजा हम आप पे हमला करेंगे। अब ज़ाहिर बात है पाकिस्तान उससे, उससे हमें नुकसान हो रहा है, ठीक है। अफगान तालिबान ये काम नहीं कर रहे, इंडिया नहीं कर रहे। Look how smartly and wisely Afghan Taliban and the Indians played when it comes to the to get the American assistance. बहुत सारे लोग ये एनालॉजी ड्रॉ नहीं कर रहे होंगे, लेकिन मैं ड्रॉ कर रहा हूँ बिकॉज आई कैन अंडरस्टैंड कि इंडिया भी अवॉइड करना चाह रहा है। फॉर इंस्टेंस क्वाड को देखें, डॉक्टर जयशंकर कहते हैं कि हम किसी ट्रीटी का हिस्सा नहीं है, we are not part of any treaty, ठीक है। सो इट मीन्स कि हम एक कोलेशन ज़रूर हैं, लेकिन, अ, अब क्या होगा, बस एक कोलेशन में ही है, हमने इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं करने जा रहे। और आखिर आप तो थोड़ा अर्सा पहले, just few days back, I was reading, uh, Prime Minister Modi's interview with India Today, uh, where he said के, uh, मैं तमाम फैसले जो हैं will do from the prism of nation first. वो पाकिस्तान के आ, होते थे जनरल मुशर्रफ साहब, मिलिट्री डिक्टेटर थे वो, वो कहते थे पाकिस्तान फर्स्ट, ठीक है जी। सो वो किस हद तक पाकिस्तान फर्स्ट है मुझे तो नहीं पता, ये तो तारीख ज़ाहिर बात है उस पर फैसला करती है, but what Modi is saying that nation first, ठीक है जी।
तो दोस्तों आज की video में इतना ही, मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए पीस आउट एंड जय हिंद।